हम जो देखते थे ना टीवी पे कि वो डंडे मार के लोगों को घर में घुसा रहे होते थे, एक बड़ा पॉजिटिव होता था देख के कि नहीं अच्छा ये इनके लोगों के भले के लिए कर रहे हैं। जो इन लोगों ने मेरे साथ किया वो किसके भले के लिए किया? इससे मेरा भला होता है कि आप विस्की दें और आप भला रखें अपना।
नमस्कार फरीदाबाद, आज मैं आपको सुनाऊँगा फरीदाबाद पुलिस की एक ऐसी कहानी जिसे देख आपके रोंगटे खड़े हो जाएँगे। ऐसे समय में जब कोरोना के इस काल में फरीदाबाद पुलिस पसीना बहा रही है और अपनी मेहनत से कानून एवं व्यवस्था को नियंत्रित करने में लगी है, जब हर आदमी कह रहा है वाह फरीदाबाद पुलिस, और हर चौराहे पर पुलिस का सम्मान हो रहा है, कर्तव्य परायणता के लिए पुलिसकर्मियों पर फूल बरसाए जा रहे हैं। ऐसे समय में भी कुछ भ्रष्ट पुलिस वाले वर्दी को दागदार करने में जुटे हैं। वो किर्च किर्च तोड़ देना चाहते हैं उस अच्छी छवि को जो बड़ी मेहनत से खाकी वर्दी वाले इन दिनों गढ़ रहे हैं। थाना एसजीएम नगर पुलिस पर शहर के मशहूर शेफ राजन शर्मा ने गंभीर आरोप लगाए हैं। पहले इन तस्वीरों को देखिए। ये तस्वीरें हैं एसजीएम नगर के शर्मा चौक के पास मकान नंबर ई छप्पन के बाहर लगे सीसीटीवी कैमरे की।
तो उसके बाद ऑल ऑफ सडन बारह क्या नाम है, फ्राइडे को रात को साढ़े बारह बजे वो लोग आए, आके उन्होंने दरवाज़ा पीटा है, माता जी बाहर निकले हैं। हम लोग सो चुके थे एक्चुअली, खाना पीना खा के हम लोग सो चुके थे। उसके बाद अब सर एक बात बताइए, दो ड्रिंक लेना कोई गुनाह तो नहीं है अपने घर में?
ड्रिंक कर रखी थी आपने। हाँ ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है।
ठीक है, अपने घर में मैं दो ड्रिंक मैंने अपने पैरामीटर के अंदर ली हुई है, मैं बाहर नहीं हूँ।
हम्म।
आप एक चीज़ देखें, उसके बाद क्या होता है, ये तो ग्रेस ऑफ गॉड की मेरे घर, हमारे वहाँ पर हम लोगों ने कैमरास लगवा रखे हैं तो कि कोई नोटोरियस कैरेक्टर जो है वो वहाँ पर ना उत्पात मचाएँ, इसका कई बार फायदा भी मिला है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद क्या होता है कि क्या नाम है, ऑल ऑफ सडन साढ़े बारह के आसपास कुछ लोग आते हैं, दो राइडर होती हैं और एक एस एच ओ मोबाइल जो है, वही पुलिस, पुलिस राइडर तो पुलिस के पास ही है सर, वो आते हैं तो आने के बाद में खड़ा करते हैं, वो सारी चीज़ें सीसीटीवी में।
हम्म। लोग आते हैं, पुलिस आती है। हाँ। हम्म। हम्म।
तो क्योंकि ये वो आंख है सर जो अपनी पलक भी नहीं झपकती।
हम्म। चार चार पाँच मिनट का वीडियो है वो, और वो लोग खड़े रहते हैं उसके बाहर।
आप देखिए जी जी, आप देखिए उन्होंने ज़्यादा टाइम तो दरवाज़ा पीटने में लगाया वहाँ पर, क्योंकि सोए हुए लोग हैं तो उठेंगे, टाइम तो लगेगा बाहर आने में।
हम्म।
तो मदर आए हैं, उन्होंने दरवाज़ा खोल के पूछा कि हुआ क्या है, इतने में वो जो है उनसे उन्होंने बदतमीजी करी। आप एक चीज़ देखिए, पैंसठ सत्तर साल की लेडी जिनकी पूरे एरिया के अंदर इतनी रेपुटेशन है, जिसका हमें भी फायदा मिलता है कि हाँ लोग हमें भी नमस्ते करते हैं, हाँ जी नमस्ते भैया, और ये तो क्योंकि इसी यही प्रेरणा का स्रोत है कि हम लोगों के लिए काम कर पाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद सर क्या होता है कि क्या नाम है, मैं उठा बेडरूम से, मैंने कहा पता नहीं शोर आ रहा है, जाके देखूं क्या हुआ।
यहाँ रहते हैं शेफ राजन शर्मा। राजन शर्मा बड़े शेफ हैं, बड़े बोले तो बड़े, रेडिसन और मौर्य शेल्टन जैसे होटलों में जिन्होंने काम किया है। कई बड़े होटलों में चीफ शेफ भी रहे हैं। मशहूर लोगों की तारीफें बटोरी हैं, जिनमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरीखे वीवीआईपी शामिल हैं। पुलिस अधिकारियों के प्रिय रहे हैं, लेकिन इन तस्वीरों में देखिए उनको थाना एसजीएम नगर पुलिस चोरों की तरह घर से घसीट कर ले जा रही है। दरअसल समाज सेवा के शौकीन श्री राजन इन दिनों जरूरतमंदों को खाना खिला रहे हैं।
आपका क्या होगा?
सब लोग साथ में thank you भी बोलेंगे, ठीक है? चलो जी, धन्यवाद बोलना सब लोग, जैसे खाना लेते हैं आप।
इसी दौरान वह थाना एसडीएम नगर पुलिस के संपर्क में भी आए।
अब हुआ क्या, एक दिन हम लोग इसी प्रोसेस में थे तो मेरे पास एक फ़ोन आया, तो फ़ोन के ऊपर आमिर सिंह था, तो वो कहता है कि राजन, आमिर सिंह एस नगर थाने में एक हेड कांस्टेबल है I believe.
कौन है आमिर सिंह?
तो उसके बाद क्या हुआ, फ़ोन आया तो आके मेरे को कहते कि राजन देखो, हमने आज तक आपसे कभी कोई काम नहीं बोला और एक बोतल जो है वो विस्की का जो है आप मेरे को करके दो, मैं अपने दोस्तों के साथ जो है ना वो एंजॉय करना चाह रहा हूँ और उसके बाद मैं छुट्टी जाना है मेरे को, अपने घर जाना है, तो उससे पहले मैं जो है I just wanted to enjoy with my friends, right. मैंने उस बोला, मैं कहा यार लॉकडाउन चल रहा है, मेरे अपने लिए बड़ी मुश्किल होती है इंसान के लिए, तो कहाँ से हो पाएगा। तो कहता मेरे को नहीं पता, आप करके दो मेरे को, जल्दी बताओ फिर मैं देखता हूँ। उसके बाद क्या हुआ कि मैं अपने काम में बिजी था, क्योंकि सुबह से शाम तक हम लोग अंडर अनप्रिविलेज्ड लोगों को खाना बांटते हैं, तो ये बात आई गई, खत्म हो गई, मुझे याद भी नहीं रहा उसके बाद में।
अब कहते हैं कि पुलिस की ना यारी अच्छी होती है और ना दुश्मनी। तो हुआ यह है कि नजदीकियां बढ़ी तो एक पुलिसकर्मी ने दो दिन पहले श्री राजन से शराब की डिमांड कर डाली, वह भी अपने पांच छह साथियों के लिए। राजन होटल इंडस्ट्री से हैं तो पीने पिलाने का शौक भी रखते हैं, लेकिन लॉकडाउन में शराब की किल्लत के कारण उन्होंने पुलिसकर्मी की यह फरमाइश पूरी करने से इनकार कर दिया। उसके ठीक दो दिन बाद यानी शुक्रवार और शनिवार की दरमियानी रात लगभग साढ़े बारह बजे थाना एसडीएम नगर के पुलिसकर्मी उनके घर पहुंचे। काफी देर घर का दरवाजा खटखटाते रहे। श्री शर्मा की मां ने दरवाजा खोला तो पुलिसकर्मियों ने उनके साथ अभद्रता की। हम यहां गाली गलौज शब्द का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, जबकि श्री शर्मा ने अपनी शिकायत में यही कहा है। इसके बाद जब श्री शर्मा अपने घर के दरवाजे पर आए शोर सुनकर, तो पुलिसकर्मी उन्हें खींचकर गाड़ी में ले गए। श्री शर्मा ड्रिंक करके सोने चले गए थे तो पुलिस ने सबसे पहले उनका मेडिकल करवाया। इसके बाद थाने ले जाकर रात भर उन्हें पीटते रहे। फिर बकौल राजन उन्हें लगभग अधमरा कर सुबह कुछ कोरे कागजों पर हस्ताक्षर करवाकर भाई विपिन के हवाले कर दिया। मोबाइल तब भी नहीं दिया, उसे भाई शाम को लेकर आया। उस मोबाइल में से भी बहुत सारा डाटा उड़ा दिया गया था। अपनी शिकायत में राजन ने पुलिस अधिकारियों से मांग की है कि उन्हें न्याय दिलवाया जाए और उनके शरीर ही नहीं, पुलिस के इस व्यवहार के कारण उनकी आत्मा पर भी गहरी चोटें पहुंची हैं।
टू बी वेरी ऑनेस्ट, मेरा आज की तारीख में पुलिस को लेकर परसेप्शन टोटली 360 डिग्री बदल गया। ये वो राजन है जिस जो पुलिस के साथ में खाना बंटवाता है, ये वो राजन है जो रिक्शे वालों को खाना दे रहा है, सूखा राशन दे रहा है, मजदूरों को बांट रहा है, with the help of society. Actually श्रमदान भी बहुत बड़ी चीज होती है, और उस आदमी के साथ में एक आप चीज़ देखिए, आज की तारीख में हरियाणा पुलिस की जो जो पोस्चर है, जो उनकी जो उनकी एक छवि है, वो सर पेन एडी पेन इंडिया जो है ना, इतनी उभर के आई है, ठीक है।
हम्म
उसके बाद में ये जो छोटे मुलाजिम है, ये नहीं चाहते कि उनके जो बड़े ऑफिसर्स हैं, जो मेहनत वो कर रहे हैं, जो मैन टू मैन एक एक संवाद क्रिएट हो रहा है लोगों का पुलिस के साथ, ये लोग नहीं चाह रहे कि वो हो पाए, क्योंकि इन जैसे लोगों को फिर विस्की कौन पिलाएगा सर?
हम्म। हम्म।
कौन पिलाएगा इनको? कौन इनको चिकन तंदूरी और अफगानी मुर्ग टिक्का खिलाएगा सर?
हम्म।
प्रॉब्लम ये आ रही है।
हम्म।
उसके बाद में दुनिया भर की अटरम शरम बातें, कभी किसी का फोन कर, I mean ridiculous I would say. दो तीन दिन के अंदर पुलिस की इमेज इतनी चेंज हुई है सर।
हम्म।
हम जो देखते थे ना टीवी पे कि वो डंडे मार के लोगों को घर में घुसा रहे होते थे, एक बड़ा पॉजिटिव होता था देख के कि नहीं अच्छा ये इनके लोगों के भले के लिए कर रहे हैं। जो इन लोगों ने मेरे साथ किया वो किसके भले के लिए किया? इससे मेरा भला होता है कि आप विस्की दें और आप भला रखें अपना। I don't know what what these people actually want me to do.
दोषी कर्मचारियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई हो। अब सवाल यह है कि किसी व्यक्ति ने कोई भी अपराध किया हो, क्या पुलिस को उसे सजा देने का अधिकार है? अगर हाँ, तो फिर देश की कोर्ट बंद कर दी जाए। आपको क्या लगता है, इस शिकायत के बाद क्या पुलिस के आला अधिकारी दोषी कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे या फिर सिर्फ लीपापोती होगी, जैसा कि आमतौर पर होता ही है? अपनी शिकायत में राजन ने तीन पुलिसकर्मियों अमीर सिंह, हिदायत खान और प्रदीप चौहान पर नामजद व तीन चार अन्य पर आरोप लगाया है। क्या यह मामला मानवाधिकार के आलोक में भी नहीं देखा जाना चाहिए? हमारे पेज पर आपके कमेंट्स का स्वागत।